नमस्कार, मैं हूं तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. उत्तरी दिल्ली में रोहिणी क्षेत्र के शाहबाद डेयरी इलाके में अपनी 16 वर्षीय कथित गर्लफ्रेंड का रविवार को बेरहमी से कत्ल कर देने वाले 20 वर्षीय साहिल को दो दिन की पुलिस हिरासत में सौंप दिया गया है। साहिल ने नाबालिग लड़की पर 22 बार चाकू से वार किया और फिर पत्थर की एक सील से कई बार उसके सिर को कुचल डाला। सुरक्षा की दृष्टि से लगाए गए सीसीटीवी कैमरे की एक नई फुटेज अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें लड़की का कत्ल होने से कुछ ही पल पहले साहिल को एक दोस्त से बात करते हुए देखा जा सकता है। वीडियो में साहिल को ठीक उसी जगह आकाश नामक लड़के से बात करते देखा जा सकता है, जहां उसने कुछ ही पल बाद नाबालिग लड़की का कत्ल कर दिया। वीडियो में देखा जा सकता है कि साहिल और आकाश कुछ ही देर तक एक दूसरे से बात करते हैं, फिर आकाश चला जाता है। अधिकारियों के मुताबिक इसके बाद साहिल वहीं खड़े रहकर लड़की का इंतजार करता है। पुलिस के अनुसार नाबालिग लड़की पर हमला उस वक्त किया गया जब वह अपनी मित्र के बेटे की बर्थडे पार्टी में शिरकत करने के लिए जा रही थी। इससे पहले बेहद विचलित करने वाला सीसीटीवी फुटेज सामने आया था, जिसमें साहिल को नाबालिग लड़की पर बार-बार चाकू करते देखा जा गया, जबकि सड़क पर लोगों की आवाजाही लगातार थी, लेकिन किसी ने न दखल दिया। इसके बाद साहिल ने पत्थर की सील उठाई और सड़क पर गिर चुकी लड़की पर कई बार वार किए। इसके बाद वह वहां से चला गया, लेकिन कुछ ही पल बाद लौटकर आया और फिर पत्थर की सील उठाकर लड़की पर वार किया और उस पर पैरों से भी वार किया। इलाके में रहने वाले लोगों द्वारा सूचना दिए जाने पर पुलिस वहां पहुंची, जहां उन्हें खून से लथपथ लड़की का शव मिला। पुलिस के मुताबिक लड़की के शव पर चौंतीस घाव थे। पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि उनके बीच रिश्ता था, लेकिन रविवार के दोनों के बीच झगड़ा हुआ था। नाबालिग लड़के अपनी मित्र के बेटे की बर्थडे पार्टी में शिरकत करने जा रही थी। लड़की ने उसका पीछा किया और उस पर चाकू से कई वार किए और उसे पत्थर से कुचल दिया। एयर कंडीशनर टेक्नीशियन के तौर पर काम करने वाले साहिल को सोमवार को उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर से गिरफ्तार किया गया था। साहिल ने कत्ल का जुर्म कबूल कर लिया है और दावा किया है कि वह तीन साल से उसकी गर्लफ्रेंड रही लड़की इसे इसलिए नाराज था क्योंकि वह रिश्ता खत्म कर देना चाहती थी। पूछताछ के दौरान साहिल ने कथित रूप से पुलिस को बताया कि लड़की अपने किसी पुराने बॉयफ्रेंड से भी मिलजुल रही थी और उसे कत्ल कर देने का कोई अफसोस नहीं है। पुलिस सूत्रों ने बताया, साहिल ने कहा कि वह गुस्से में था क्योंकि लड़की कुछ वक्त से उसे इग्नोर कर रही थी। पुलिस सूत्रों के अनुसार लड़की ने साहिल को पुलिस से शिकायत कर देने की धमकी भी दी थी। साहिल पिछले दो साल से शाहबाद डेयरी इलाके में किराए के मकान में अपने माता-पिता के तीन बहनों के साथ रह रहा है। वारदात के बाद साहिल ने अपना मोबाइल फोन स्विच ऑफ कर दिया था और अपनी बुआ के घर बुलंदशहर चला गया था। सूत्रों के मुताबिक साहिल की बुआ द्वारा साहिल के पिता को की गई फोन कॉल से पुलिस को उसकी लोकेशन ट्रैक करने में मदद मिली। मंत्री अरविंद केजरीवाल ने उपराज्यपाल वी के सक्सेना से आग्रह किया है कि नाबालिग लड़की की हत्या के मामले में कड़ी कार्रवाई की जाए, क्योंकि शहर में कानून व्यवस्था बनाए रखना उन्हीं का दायित्व है। अरविंद केजरीवाल ने लड़की के परिवार को 10 लाख रुपए का मुआवजा दिए जाने की घोषणा भी की है।